नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपके youth agriculture के एक और नई वीडियो में। ये परवल का Crop जो आप हमारे पीछे देख रहे हैं, समतल भूमि पे परवल की खेती की गई है। आश्चर्यचकित कर देने वाली कमाई अगर कोई खेती देती है ना तो वो परवल की खेती देती है। ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ और इस Crop को मैं तब से कवर कर रहा हूँ जब इसकी खेती हुई थी, कैसे इसकी तैयारियाँ की गई, किस तरीके से इसकी ग्रोथ हुई है और इसकी ग्रोथ अच्छी हुई है कि नहीं, इसका फलन कैसा है, यही देखने के लिए आज फिर मैं इस Crop में आया। तो हालांकि उम्मीद के मुताबिक तो अभी ये फलन नहीं दे रहा है, लेकिन फिर भी जितना दे रहा है उतना किसान के लिए पर्याप्त है और income काफ़ी अच्छी दे रहा है अभी किसान को ये। अब सोचिए इसका रेट अभी जो मार्केट में चल रहा है ना, वो चालीस रुपये के जी चल रहा है। पैंतीस से चालीस रुपये के जी इसका रेट अभी मार्केट में चल रहा है। और पूरा लगभग हाफ एकड़ का Crop है, एक यहाँ पे एक इसके बगल में, दोनों Crop लेकर के कम से कम पचास के जी से लेकर एक क्विंटल तक तुड़ाई एक दो दिन के गैप में हो जाती है। तो कहाँ से कम है, अगर एक दो दिन में अभी ये चार हज़ार रुपये दे रहा है तो ये आने वाले समय में और भी ज़्यादा देगा और भी इससे income ज़्यादा होंगे। अब आप देखिए अभी इसको कैसे किस तरीके से इसकी फलन अभी हालांकि उम्मीद के मुताबिक नहीं है, लेकिन फिर भी इसकी फलन हो रही है। और इसमें हर आपको दिखाऊं मैं, ये देखिए इसको आप देखेंगे ना, हर एक दो वहाँ पे तीन, हर पीके में अब इसमें फल आने शुरू हो गए हैं। और जैसे जैसे इसकी लताएं ग्रो करेगी, जैसे जैसे इसकी लताएं ग्रो करती हैं ना, वैसे वैसे इसमें आपको फल आते हैं। हालांकि अभी बहुत ज़्यादा फल इसके मर रहे हैं। मरने का रीज़न ये है ना कि इसको टेम्परेचर इशू का सामना करना पड़ रहा है। जो क्लाइमेट चेंजिंग होता है ना, काफ़ी ज़्यादा कभी मौसम में ठंडी आ जा रही है, कभी बरसात हो जा रही है और कभी टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हाई हो जा रहा है। इसके वजह से पौधों का स्ट्रेस होना आम बात है। हालांकि थोड़ी सी उसमें अगर स्प्रे वगैरह अच्छी तरीके से की जाए तो इससे भी बचाया जा सकता है। इसमें अभी ज़रूरत है कि फंगिसाइड और माइक्रो न्यूट्रिएंट देने की, एक अच्छी क्वालिटी की फंगिसाइड और, और माइक्रो न्यूट्रिएंट का अगर स्प्रे हो जाता है तो इसका फलन और भी अच्छा हो सकता है। और इसको ग्रोथ हेतु अब इसमें खाद खली पर्याप्त मात्रा में दे दी गई है। अब इसमें कोई भी बेसल डोज देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आने वाले समय में इसका स्प्रे कंटिन्यू रहेगा। खास करके एक फंगिसाइड और एक माइक्रोन्यूट्रिएंट, उसके साथ में एक हल्की इंसेक्टिसाइड इसमें दी जाती है ताकि इसके पत्तों पे कोई कीट ना आए। इसके पत्ते ऑलरेडी काफ़ी रूढ़ होते हैं तो इस पर ज़्यादा कीट भी नहीं आते हैं, लेकिन हल्की इंसेक्टिसाइड इसमें कंटिन्यू चलते रहती है ताकि फूल वगैरह का रस चूसने वाले जो कीट होते हैं वो इसमें नहीं आए। अब जब इसकी जैसे जैसे इसकी लताएं बढ़ेंगी, इसके ग्रोथ होगा ना, वैसे वैसे इसका फलन भी बढ़ेगा। इसमें एक ख़ास बात होती है जो मुझे आपको बतानी है। इसकी अगर इसकी फलन नहीं होगी, आप सोच करके आश्चर्यचकित होंगे कि इसमें जो मादा फूल की टहनियाँ होती है ना, वो उसको अलग से लगाया जाता है, जिसमें सिर्फ मादा फूल ही आते हैं, उसमें कोई भी नर फूल नहीं आएंगे। और आप सभी जानते हैं कि मादा फूल और नर फूल अगर नहीं हो तो उसका फलन नहीं होता है। तो इसमें मादा फूल की जो डालियाँ होती है ना, उसको अलग से लगाई जाती है, उसमें फलन होता ही नहीं है, वो डाली सिर्फ बढ़ती है और उसमें सिर्फ फूल आते हैं, उसमें फल नहीं आते हैं। ये अगर नहीं की जाए परवल के खेत में, परवल के पूरे Crop में अगर एक दो वैसे प्लांट को नहीं इम्प्लांट किया जाए कि उससे मादा फूल आए, तो परवल का फलन नहीं होगा। अब यहाँ पे देखिए कितनी शानदार फलन परवल की हुई है कि मतलब एकदम ये गुच्छों में फलन देता ही है, काफ़ी ज़्यादा इसकी फलन होती है, डाली में एकदम शुरू से लेकर लास्ट तक इसकी फलन होती है, लेकिन अभी काफ़ी ज़्यादा मर रहे हैं। ये ये नहीं बचेगा, ये ख़त्म हो जाएगा। इसमें काफ़ी कम, मतलब लगभग फिफ्टी परसेंट ख़त्म हो जा रहे हैं, मर जा रहे हैं। उसका रीज़न वही है कि पौधे स्ट्रेस में आ रहे हैं और पौधों को बचाना ज़रूरी है स्ट्रेस से, ताकि इसका फलन काफ़ी बढ़िया हो, ज़्यादा अच्छा हो, और जितना ज़्यादा फलन होगा उतना ही बढ़िया income भी होगा। यही रीज़न है कि इस साल मतलब परवल का रेट भी काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि फलन कम हो रहा है और मार्केट में जो डिमांड है वो ज़्यादा है। अभी शादियों का सीज़न भी चल रहा है, लगन भी काफ़ी ज़्यादा चल रही है, तो इसके वजह से जो है परवल का रेट काफ़ी ज़्यादा अभी मार्केट में बना हुआ है। हालांकि किसान जो अच्छे तरीके से खेती किए हुए हैं तो income तो जनरेट कर ही रहे हैं। अगर दो तीन दिन में चार हज़ार ही आता है तो कम कहाँ से है, किसी भी अन्य सब्जी वर्गीय फसल से ज़्यादा income इसमें होता है। ख़ास बात इसकी ये है ना कि एक बार इसकी बुआई हो गई है तो इसको अगले साल आपको फिर लगाना नहीं है, इसकी लत्ती कटिंग हो जाएगी, उसमें आप दूसरा Crop लगा देंगे, उसके पश्चात फिर से ये ऑटोमेटिक ये अगले साल इसकी लत्तियाँ फिर से उगाती है। और इस साल थोड़े लेट से अगर फलन इसमें आया है ना तो इसके अगले साल और भी ज़्यादा फलन आता है। इसीलिए इसको उस जगह पे लगाया जाता है जहाँ पे जल जमाव नहीं हो। पानी अगर जम जाएगा तो वो लत्तियाँ सड़ जाती है, ख़राब हो जाती है, फिर वो अगले साल नहीं निकल पाती। एक बार लगा दिए तो आप निश्चिंत रहिए, इसको आपको दो साल चार साल ये कंटिन्यू वैसे ही फलन देते रहता है। इसलिए परवल की खेती किसानों के लिए काफ़ी अच्छा है। निराई गुड़ाई मैंने पहले भी आपको बताई है, अभी भी बता रहा हूँ, निराई गुड़ाई इसकी शानदार तरीके से करना काफ़ी ज़रूरी होता है। निराई गुड़ाई आप देख सकते हैं, अभी भी खेत में कोई भी खरपतवार आपको दिखाई नहीं देगा। अगर निराई गुड़ाई सही से नहीं होगी, इसमें हवा पास करना भी ज़रूरी होता है, साथ में अगर इसमें घास रहेंगे ना तो ये परवल जो है ख़राब होगा, परवल पे पड़ेंगे वो ख़राब होंगे। इसलिए इसकी निराई गुड़ाई कंटिन्यू काफ़ी ज़रूरी होती है। इसकी निराई गुड़ाई काफ़ी शानदार तरीके से, बगल में भी परवल है उसमें भी निराई गुड़ाई काफ़ी अच्छे तरीके से की गई है। या फिर इधर आप देख सकते हैं हर खेत की, परवल की खेत की निराई गुड़ाई सबसे अहम होती है, अहम कड़ी है ये बात। मतलब हर किसान अगर जो परवल की खेती करना चाहते हैं उनके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि परवल की खेत में निराई गुड़ाई काफ़ी ज़्यादा मायने रखती है।
वैसे अभी जो किसान बंधु मचान विधि से परवल की खेती करते हैं ना, उनकी फलन इसकी अपेक्षा ज़्यादा होती है, लेकिन उनको बार बार वहीं बीज लगाने पड़ेंगे, फिर अगले साल उनको लताएँ बीज के रूप में लगानी पड़ती है। और ये लताएँ हैं ना बाद में चल के बिक जाती है, यानी कि जो ग्राउंड लेवल पे जिस परवल की खेती होती है, यही लता अगले साल मतलब व्यापारी उसको खरीद करके लेके चले जाएंगे, किसान खरीद के लेके चले जाते हैं बीज के रूप में, और उसी को वो मचान विधि पे भी लगाते हैं या फिर कोई ज़मीन पे लगाना चाहता है तो ज़मीन पे भी लगाते हैं। इसलिए ये और लताएँ काफ़ी अच्छा दाम दे करके जाती है। कभी-कभी ये एकड़ में पंद्रह बीस लाख रुपए भी दे देती है। काफ़ी मतलब अद्भुत इससे income होता है, लेकिन किसान की किस्मत उसका साथ देनी चाहिए, उस साल उसका समय अच्छा होना चाहिए। अगर कम भी देगी ना लताएँ, अगर कम भी रेट देती है तो कम से कम लताओं से किसान एकड़ में दस से पंद्रह लाख तो हर हाल में कमा ही लेता है। तो है कि नहीं परवल की खेती काफ़ी इंटरेस्टिंग खेती, कमेंट में ज़रूर बताएंगे। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।